नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों। आ गया है आपका होस्ट एंड दोस्त Ankit Avasthi लेकर के ताजा तरीन सवाल जो कि बने हैं कल रात तक की सुर्खियों से। साथियों, तीसरी बड़ी खबर बनकर आ रही है, हाल ही के अंदर प्रयागराज ALLAHABAD HIGH COURT ने एक जबरदस्त स्टेटमेंट दिया है और वो स्टेटमेंट है धर्म परिवर्तन को लेकर। और उसमें यह कहा गया है कि अगर ऐसे ही धर्म परिवर्तन होता रहा तो जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन है ना इस देश की, वो एक दिन माइनॉरिटी बन जाएगी। ALLAHABAD HIGH COURT ने ऐसा क्यों किया, ये आज के सेशन में आप समझ रहे हैं। तो मेजॉरिटी पॉपुलेशन अगर माइनॉरिटी में बदल जाएगी तो इंडिया में मेजॉरिटी हिंदू हैं, ये हिंदू माइनॉरिटी बन जाएंगे। इस बारे में ALLAHABAD HIGH COURT का ये रिमार्क क्यों है, तो इसके पीछे का कारण है धर्म परिवर्तन। ALLAHABAD HIGH COURT के सामने एक ऐसा केस आया जिस केस में एक व्यक्ति के द्वारा जबरन लोगों का धर्म परिवर्तित करा के हिंदू से उन्हें क्रिश्चियन बनाया जा रहा था। क्रिश्चियन बनाने वाले व्यक्ति का जमानत यहां पर मांगा जा रहा था, उस पर ALLAHABAD HIGH COURT का यह मामला आया था। लेकिन अब सवाल बड़ा बनता है कि आर्टिकल 25 जो भारत का मूल अधिकार है, उसमें फ्रीडम ऑफ मतलब कॉन्शियस की बात की गई है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन की बात की गई है और उसमें धर्म के प्रचार की भी परमिशन दी गई है। तो यहां पर एक बड़ा प्रश्न बनकर आता है और वो ये है कि धर्म का प्रचार क्या हम लोग फंडामेंटल राइट्स के अनुसार मूल अधिकार नहीं मान सकते क्या? और जब धर्म का प्रचार होता है तो धर्म के प्रचार से प्रभावित होकर अगर कोई व्यक्ति दूसरे धर्म से हमारे धर्म में आता है तो उसमें बुराई क्या है? तो आर्टिकल 25 का जो मिस इंटरप्रिटेशन है उसी के ऊपर सुप्रीम मतलब हाई कोर्ट का अपना बयान है। तो ध्यान से समझिएगा, आर्टिकल 25 पर ही हाई कोर्ट ने अपना रिमार्क दिया है कि आर्टिकल 25 को आप गलत तरीके से इंटरप्रिटेट कर रहे हैं कि साहब हम तो धर्म का प्रचार कर रहे थे, सामने वाला धर्म बदल लिया तो हम क्या करें। तो धर्म का प्रचार का क्या मीनिंग है उसको हम समझेंगे। यानी कि मूल अधिकार जो गिवन है वो बिल्कुल वैसे ही जैसे कि भाषण और अभिव्यक्ति की आजादी आर्टिकल 19 में दी हुई है। तो आर्टिकल 19 में जो भाषण अभिव्यक्ति की आजादी है उस आजादी को कैसे लेना है, आप उसका मतलब कुछ भी बोलने लगेंगे या फिर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस उस पर लागू होंगे, ये बेटर बातें मैटर करती हैं। ठीक है साहब, तो उम्मीद है कि आपको ये बात यहां से क्लियर होने लगे। तो majority population will become minority one day, ऐसा हाल ही में प्रयागराज हाईकोर्ट के द्वारा कहा गया है। मामला क्या था इस विषय पर हम चर्चा करते हैं, लेकिन हुआ कुछ इस तरह से है कि जो हमारे देश में मतलब उत्तर प्रदेश के अंदर हाईकोर्ट ने टिप्पणी करते हुए कहा कि एससी एसटी के जो आर्थिक रूप से कमजोर लोग हैं उन्हें ईसाई धर्म में अवैध धर्मांतरण बड़े पैमाने पर उनका किया जा रहा है और इसे तत्काल प्रभाव से रोकने की आवश्यकता है, अदरवाइज बहुसंख्यक आबादी एक दिन अल्पसंख्यक बन जाएगी। तो मामला क्या था, अब उस मामले को सुनिए। असल में इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने उत्तर प्रदेश के हमीरपुर के एक मामले पर टिप्पणी की थी। असल में एक एफआईआर थी, हमीरपुर का एक निवासी था जिसका नाम था रामकली प्रजापति, उसका भाई था रामफल। उसका आरोप है कैलाश के ऊपर। कैलाश क्या है कि वो हमीरपुर से दिल्ली में आयोजित एक सामाजिक समारोह के लिए रामफल को लेकर दिल्ली आया था।
मोहदा गांव के रहने वाले कुछ और लोग भी थे जिन्हें समारोह में लेकर आया गया। इसका भाई बीमार था रामकली प्रजापति का, जो कि कैलाश के साथ में दिल्ली आया था, लेकिन ये वापस लौटा नहीं। जब अपने भाई के बारे में इससे पूछा तो पैतृक गांव के बहुत सारे लोग भी उसके साथ कैलाश के साथ साथ जब दिल्ली ले जाए गए तो इसने कैलाश से पूछा कि भाई कहां है। जानकारी बाद में पता चली कि वापस भाई तो नहीं आया है। इसके अंदर जब उसको संतोषजनक जवाब नहीं मिला तो उसने जानने का प्रयास किया कि मामला कहां फंसा है। पता चला कि उस गांव से बहुत सारे लोगों को यह कैलाश नाम का व्यक्ति दिल्ली ले जाकर एक धार्मिक समारोह में आयोजन में ले जाकर धर्म परिवर्तित करा के क्रिश्चियन बनाकर ले आया है। ठीक है, ऐसी स्थिति में शिकायतकर्ता के भाई रामफल का धर्म परिवर्तन हुआ या नहीं, इस विषय पर काफी ज्यादा कैलाश की तरफ से एक वकील है जो कह रहा है कि सर ऐसा नहीं हुआ, वहीं पर रामफल का रामकली का प्रजापति का भाई कह रहा है कि सर ऐसा हमारे साथ हुआ है। तो इस बात को लेकर के धर्म परिवर्तन की बातें सुर्खियों में आई और ALLAHABAD HIGH COURT के सामने पहुंच गई। ठीक है, यहां पर दावा किया गया, जो कि मतलब ये जो व्यक्ति है रामकली प्रजापति, इसकी तरफ से प्रेजेंट हुए जो महाधिवक्ता हैं, उन्होंने दलील देते हुए कहा कि यहां पर इस समारोह के अंदर लोगों को बड़ी संख्या में ईसाई बनाया जा रहा था और उन्हें भारी मात्रा में पैसा उपलब्ध कराया जा रहा था। आरोपी जो कैलाश है वो ईसाई धर्म में परिवर्तित करने के लिए गांव से लोगों को ले जा रहा था और उन्हें बदले में भारी मात्रा में धन देकर के बदलवाया जा रहा था। अब यहां पर यह बड़ा सवाल आता है कि यह जो काम कर रहा था, क्या यह आर्टिकल 25 के दायरे में है क्या? अगर किसी व्यक्ति का मन कर रहा है कि मैं धर्म बदल लूं, तो धर्म बदलने पर फिर कोई सुप्रीम कोर्ट को, हाई कोर्ट को दिक्कत क्या होनी चाहिए? तो इसको एक बार समझते हैं। देखिए, हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने भी यह बात बोली है, लेकिन एक बार के लिए आप आर्टिकल को पढ़ें। भारतीय संविधान के अंदर मूल अधिकार पार्ट 3 के अंदर आर्टिकल नंबर 12 से लेकर 35 तक दिए गए हैं। 6 प्रॉपर मूल अधिकार हैं, उनमें से ये जो धर्म वाला अधिकार है यह आर्टिकल 25 में लिखा गया है। क्या लिखा गया है? Freedom of conscience and free profession, practice and propagation of religion. बस यही सारी की सारी कहानी है। मतलब क्या है, ये वाला आर्टिकल स्वतंत्रता देता है। किस चीज की स्वतंत्रता देता है साहब? आपके कॉन्शियंस की, आपके फ्री प्रोफेशन की, कि आपको जो करना है फ्री फ्रीली आप उस काम को कर पाएं, उसकी प्रैक्टिस आप फ्रीली कर पाएं, और अपने धर्म को प्रोपोगेट जो है ना वो अपने रिलीजन को कर पाएं। प्रोपोगेशन ऑफ रिलीजन की परमिशन देता है आर्टिकल 25। तो आर्टिकल 25 के अंदर धर्म को प्रचार करने की, प्रोपोगेट करने की जब परमिशन दी हुई है तो फिर दिक्कत क्या है? तो यहीं से बड़ा प्रश्न बनता है कि जब आर्टिकल 25 कह रहा है कि प्रोपोगेट करिए अपने धर्म को, तो प्रोपोगेट करने के लिए कर दिया उसने, सामने वाले ने बढ़ा दिया उस धर्म को, बढ़ा दिया तो जो दूसरे धर्म के लोग हैं उनको कन्वर्ट करा दिया, तभी तो प्रोपोगेट हुआ। सुप्रीम कोर्ट मतलब ALLAHABAD HIGH COURT ने कहा कि भाई या प्रचार शब्द का अर्थ है बढ़ावा देना, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि अपने धर्म, दूसरे धर्म के लोगों को अपने धर्म में परिवर्तित कर लेना। बोले तो फिर इसका क्या मतलब है? प्रचार करने का मतलब प्रोपोगेट कैसे होगा?
तो आपके धर्म में भी तो बहुत सारे लोग ऐसे हो सकते हैं जो धर्म को, धर्म के अंदर पैदा तो हो गए लेकिन धर्म को मान नहीं रहे। आज जैसे बहुत सारा यूथ ऐसा है जो कि हिंदू पैदा तो हो गया लेकिन उसे हिंदू रिलीजियस टेक्स्ट के बारे में नहीं पता है, हिंदू फिलॉसफी के बारे में नहीं पता है। ऐसी स्थिति में उन्हें आप जानकारी दे रहे हैं, उन्हें आप मजबूत कर रहे हैं, this is प्रचार। लेकिन आप कह रहे हैं कि नहीं मैं दूसरे धर्म के लोगों को जानकारी दूंगा, बोले यह धर्म परिवर्तन है। इस बात पर यह वाली टिप्पणी की गई है, ठीक है ना। तो यहां पर सुनिएगा, subject to public order, morality and health to the health and to other provision of this part, all person are equally entitled to freedom of conscience and right freely to profess, practice and propagate religion. इस आर्टिकल में ऐसा कुछ भी नहीं कहा गया है जिसका अर्थ यह निकाला जाए कि आप दूसरे का धर्म बदलवा देंगे। अर्थात धर्म प्रचार की स्वतंत्रता किसी को भी धर्म परिवर्तित करने की अनुमति नहीं देती। आप कहेंगे सर हमको प्रचार करने की परमिशन दे तो रखी है, बोले प्रचार करने की परमिशन दे रखी है, इसका मतलब यह नहीं कि दूसरे का धर्म बदलवा दोगे। यह प्रयाग ALLAHABAD HIGH COURT के द्वारा कहा गया है, ठीक है। तो रिलीजियस कन्वर्जन के ऊपर यहां पर कमेंट प्रॉपर तरीके से दिया गया है। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने भी एक बार इस पर ऐसी ही तल्ख टिप्पणी करते हुए कहा था कि रिलीजियस कन्वर्जन एक सीरियस इशू है हमारे देश के अंदर, क्योंकि जबरन देश को जबरन धर्म परिवर्तन कराने के गंभीर मामले केंद्र सरकार को सख्त कार्रवाई करने के निर्देश के तहत दिए गए थे। भैया देखो, देश में ऐसे बहुत मामले हो रहे हैं जहां जबरदस्ती धर्म बदलवाया जा रहा है, जो धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के खिलाफ है, क्योंकि धार्मिक स्वतंत्रता आर्टिकल 25 में आती है जो कि एक मूल अधिकार है। पार्ट तीन का जो मूल अधिकार है उसका प्रोटेक्शन आर्टिकल 32 के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया जाता है। ऐसी स्थिति में सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा था कि भाई आर्टिकल 25 का वायलेशन नहीं होना चाहिए। ऐसा ही एक मामला अक्टूबर 2022 में भी आया था, जहां पर मेरठ के अंदर जानकारी निकालकर आई कि कुछ लोगों को पहले किताबें बांटी गई, फिर चर्च बुलाकर उनसे प्रार्थना करवाने लगे। जानकारी मिली कि कोरोना काल में लोगों के पास जब खाने पीने का अनाज खत्म हुआ तो एक बस्ती के अंदर कुछ लोग ईसाई धर्म से मानने वाले पहले आए, आकर के उस बस्ती में रहने लगे। फिर उन्होंने उन लोगों की मदद कोरोना काल में की, थोड़ा मदद करते करते फिर उन्होंने कहा कि और मदद मिलेगी और अनाज मिलेगा, चलो तुम्हें चर्च लेके चलते हैं, और इन लोगों को वहां पर जबरदस्ती प्रेयर्स करवाने लगे। और इस तरह से इन्हें धोखा देकर लगभग 400 से ज्यादा घर ऐसे निकले जिनके 1500 से ज्यादा वोट हैं, उन सबको ले जाकर पहले क्रिश्चियन बनाने का काम यहां पर हुआ। और भी ऐसे धर्मांतरण के मामले हुए हैं। पिछले 9 महीने में एक सौ नवासी ऐसे धर्मांतरण के मामले हुए हैं 2022 के अंदर, जिनके आंकड़े आपके सामने हैं। इसको लेकर के काफी ज्यादा राजनीति भी होती है और राजनीति पर राजनीतिक दल अपने अपने मैनिफेस्टो भी जारी करते हैं। जैसे 2022 के उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव के अंदर साफ मैनिफेस्टो में यूपी सरकार ने प्रॉमिस किया था कि फोर्सिबल अगर किसी का रिलीजियस कन्वर्जन कराया गया, जबरदस्ती किसी का धर्मांतरण कराया गया है, तो वो एक पनिशमेंट होगा और इसके लिए स्ट्रिक्ट पनिशमेंट रखा जाएगा। ऐसे ही तमिलनाडु के इलेक्शन में भी बीजेपी मैनिफेस्टो में यह साफ कहा गया था कि काउ स्लॉटरिंग और रिलीजियस कन्वर्जन पर स्ट्रिक्ट पाबंदी लगाई जाएगी।
क्या आजादी से पहले भी, क्योंकि हम तो आईपीसी मांगते हुए आए थे, अभी एक जुलाई से ही तो भारतीय न्याय संहिता लगी है, तो ऐसी स्थिति में पहले जब क्या पहले क्या हुआ करता था, क्या रिलीजियस कन्वर्जन को इन, इन, पीनल कोड के अंदर डाला हुआ नहीं था क्या? नहीं डाला हुआ था, क्योंकि ईसाई मिशनरीज भी बहुत सारी ब्रिटिशर्स के साथ इंडिया पहुंची थी और वो यहां पर, क्योंकि ईसाई धर्म भारत में नहीं था, वो ब्रिटिशर्स के साथ और विदेशी यूरोपियंस के साथ ही इंडिया पहुंचा था, उनके साथ बहुत सी मिशनरियां यहां आई थी और वो यहां आकर के लोगों का धर्मांतरण करा रही थी। तो अंग्रेज उस पर कानून बनाकर रोक क्यों लगाएं? तो अंग्रेजी हुकूमत में धर्मांतरण पर कोई रोक नहीं थी, कोई कानून नहीं था। लेकिन उस समय भी चार रियासतें, राजगढ़, पटना, सरगुजा और उदयपुर ऐसी थी जहां पर धर्मांतरण को लेकर कानून बने हुए थे। सबसे पहले राजगढ़ में हुआ, फिर 1942-45 में सरगुजा में हुआ, 46 में उदयपुर में कानून बना कि धर्मांतरण नहीं करवाना है। ठीक है साहब, ऐसी स्थिति में जबरन धर्म परिवर्तन को लेकर पहली बार उन्नीस सौ चौवन में भारतीय धर्मांतरण विनिमय एंड पंजीकरण विधेयक लाया गया था, लेकिन यह पास नहीं हुआ। उसके बाद 60 में और 79 में बिल तो आए, लेकिन बहुमत के अभाव में पास नहीं हो पाए। उन्नीस सौ पचानवे में सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस कुलदीप सिंह और जस्टिस आर एस सहाय की बेंच ने सरला मुदगल बनाम यूनियन ऑफ इंडिया मामले में धर्म के दुरुपयोग को रोकने के लिए धर्म परिवर्तन पर कानून बनाने की संभावना तलाशने के लिए कमेटी बनाने का सुझाव भी दिया था कि एक कमेटी बनाई जाए जिसके अंदर इस बारे में चर्चा हो। 2015 में लॉ मिनिस्ट्री के द्वारा law against forced and fraudulent conversion को लेकर के भी कानून बनाने की सिफारिश की गई थी। State governments have the authority to enact such law, ऐसा कहा गया था कि राज्य सरकारें चाहें तो वो इस पर कानून बना सकती हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए आठ राज्य वर्तमान में उड़ीसा, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, झारखंड और उत्तराखंड, इनमें रिलीजियस कन्वर्जन को लेकर स्ट्रिक्ट कानून ऑलरेडी बनाए जा चुके हैं। ठीक है ना। इसी प्रकार से तमिलनाडु के अंदर भी एक ऐसा लेजिस्लेशन पास हो चुका है। इसी प्रकार से मतलब राजस्थान के अंदर भी एक लेजिस्लेशन ऐसा पास हो चुका है और इस प्रकार से यहां पे फोर्स कन्वर्जन को रोकने का प्रयास लगातार चल रहा है। उत्तर प्रदेश ने भी 2019 के अंदर लॉ कमीशन के सजेशन पर इस तरह के कन्वर्जन को रोकने के लिए कानून बनाने की बात कही थी। तो कुल मिलाकर के बात यह है कि हमारे यहां पर धर्म परिवर्तन जो जबरन कराया जा रहा है वो मूल अधिकार के खिलाफ है और ऐसी स्थिति में उसे रोकने के लिए कानून बनाए जाने की आवश्यकता है। पड़ोसी देशों में कानून है क्या? बिल्कुल है। म्यांमार में है, नेपाल में है, भूटान में है, श्रीलंका में है, पाकिस्तान में है। यहां पर कन्वर्जन को लेकर के सख्त कानून बनाए हुए हैं और इसी के चलते हुए कुछ इस प्रकार से यहां पर आबादी जो डोमिनेटिंग क्लास है उसी की लगातार बढ़ती जा रही है। ठीक है साहब, उम्मीद है कि आपको यह जानकारी समझ में आई हो। बाकी मूल अधिकार क्या होते हैं, पार्ट तीन में क्या लिखा गया है, इस पार्ट तीन को प्रॉपर तरीके से इंडियन पॉलिटी में हमने लगभग सात दिन तक पढ़ाया और समझाया है। अगर आवश्यक लगे तो आप इस जीएस फाउंडेशन बैच को एक्सेस कर सकते हैं, जो कि हमारी पाठशाला एप्लीकेशन, Apni Pathshala एप्लीकेशन पर उपलब्ध है, जिसका लिंक कमेंट बॉक्स में है। और इसमें जो पढ़ाई हुई जानकारी है वो हमारे नोट्स में भी उपलब्ध है, जो हैंड रिटन नोट्स हैं, कुछ इस प्रकार से आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है।